दशरथ नंदन राम पुरुषोत्तम मर्यादित शायद ही कहे जाते अगर वन को ना गए होते। वन के चौदह साल उनके संघर्षों का काल था, जहां वे कभी जानवरों से तो कभी राक्षसों से लड़ते रहे। सीता हरण के बाद वे स्वयं से भी लड़े, लेकिन जब अयोध्या लौटे तो अलग अलग तरह के मित्र के साथ लौटे, सुखद लौटे। लेकिन आज के राम को किसी के कहने पर नहीं जाना होता। वो अपने घर के और राज्य में अभाव के कारण वन रूपी शहर को जाते हैं और फिर कभी नहीं लौटते। कुछ राम स्वेच्छा और इच्छाओं से नहीं लौटते और कुछ राम इच्छा रहते हुए भी जिम्मेदारियों के कारण नहीं लौट पाते। इच्छित राम धीरे धीरे गांव, समाज रूपी मुकुट को बदलकर शहर के कमरों में समाते जाते हैं, जहां उन्हें ना किसी मुकुट की चिंता है, न किसी ताज की और न ही किसी महाराज की। विद्या निवास मिश्रा, 28 जनवरी 1926, 14 फरवरी 2005, ललित निबंध को हिंदी साहित्य में स्वीकृति और सम्मान दिलाने वाले तथा लोक संस्कृति को जिलाए रखने वाले महत्वपूर्ण निबंधकार हैं। वे परंपरा को मारकर आधुनिकता को जीवित रखने वालों में से नहीं, बल्कि परंपरा को नजर में रखते हुए आधुनिक दृष्टिकोण रखने वाले लेखक थे। उदासी मन में तो हो लेकिन वजह पता ना हो तो वो और खटकती है। मेरे राम का मुकुट भीग रहा है कि निबंधकार की ऐसी ही हालत है। वो महसूसते हैं कि जो कुछ भी हुआ वो सहज ही हुआ, ना होता तो अटपटा होता। लेखक के पुत्र जो संकट बोध की कविता लिखते हैं और महानगरीय वातावरण में पली एक कन्या जो उनसे अनुमति मांगकर एक संगीत कार्यक्रम में जाते हैं। देर रात तक दोनों जब नहीं लौटे तो लेखक को चिंता हुई। वो समूची रात उनकी राह जोहते रहे। हमारे मन में जब बहुत दिनों से कुछ बैठा हो तो वो इंतजार के समय में जरूर बाहर आता है। लेखक के मन में भी एक पंक्तियां गूंजी, मुकुटवा मोरे राम के भीजे लक्ष्मण के पटुकवा मोरी सीता के भीजे सेनुरवा त राम घर लौट ही। उनकी दादी नानी यह गीत उनके बाहर जाने पर गाती थी, लेकिन तब उन्हें उस भाव का एहसास नहीं होता था। लेकिन वही बात है जो बात हम दूसरे के साथ नहीं सीखते, स्वयं के साथ सीख जाते हैं। आज लेखक उसी मनोभाव से गुजर रहे हैं। उन्हें बाहर गई हुई लड़की की चिंता है। यह समाज लड़कियों के लिए सुरक्षित नहीं है। चिंता वाजिब है। लड़कियों के लिए इस समाज की दृष्टि अभी भी नहीं बदली। उसे अभी भी देर रात बाहर निकलते डर होता है। कितने स्तरों पर वो बचेगी? लेखक को कौशल्या के दुहक में सभी वनगमन को गए बेटों की मां दिखाई देती है, जो अपने राम के मुकुट की भीगने की चिंता में है। राम के अभिषेक न होने के कारण पेड़ पौधे लताएं सूख रही हैं। राम को वास्तविक मुकुट तो तब नहीं मिल पाता, लेकिन उस मुकुट की उन्हें जरूरत भी नहीं।
क्योंकि वो मुकुट संपूर्ण जन के मन में बसा हुआ है, जिसे किसी सर की ज़रूरत नहीं। कितनी बार राम के मुकुट पर आँच आने से उसे सीता बचाती रही। स्त्रियाँ सब कुछ देख सकती है, लेकिन जिसे वो चाहती है उसके झुके हुए मुकुट को नहीं देख सकती। जुड़वा बच्चे को निहारते हुए भी सीता अंत तक राम के मुकुट को बचाए रखती है। वो कहीं भी अपने अपमान के ज्वाले को उफनने नहीं देती। लेखक शब्दों के घने जंगलों में अंत तक घिरा रहता है, उसे पीढ़ियों का टकराव दिखता है, जहाँ पुरानी पीढ़ी नई पीढ़ी से तालमेल नहीं बिठा पा रही और नई पीढ़ी उनसे तालमेल बिठाना नहीं चाहती, जहाँ मुकुट को कोई भी भीगने देना नहीं चाहता।